नमस्कार साथियों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे आपका UPSC यानी कि सिविल सर्विस और state PCS को ध्यान में रखते हुए आपकी ये क्लासें ली जा रही हैं। और ख़ासकर आप देखिए कि आपका प्रीलिम्स जो होता है ना, उसको ध्यान में रखते हुए इन सभी क्लासों को कवर किया जा रहा है। और आप देखेंगे इसमें तमाम आपके जो state PCS होते हैं, चाहे mppsc हो, बिहार PCS हो, राजस्थान, छत्तीसगढ़ या उत्तर प्रदेश PCS हो, इसका जो प्रीलिम्स का पहला पेपर होता है ना, इसी को ध्यान में रखते हुए आपका भूगोल, हिस्ट्री, फिर चाहे पॉलिटी हो या फिर आप देखिए आपका इकोनॉमी, साइंस, सभी सब्जेक्ट कवर किए जाएंगे। और अगर आप लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं या state PCS की तैयारी कर रहे हैं या करने के बारे में सोच रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आप सभी लोगों को इस क्ला इन क्लासों को देखकर जाना चाहिए। और इससे क्या रहेगा कि आपका बेस भी मजबूत होगा। क्या होगा? बेस भी मजबूत होगा। और अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT पढ़िए। और जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा होगा कि पिछली क्लास में हम लोगों ने धार्मिक आंदोलनों के बारे में पढ़ा था, जिसमें खासकर हम लोगों ने जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में बात की हुई थी। आज की इस क्लास में हमें बात करनी है महाजनपदों का उदय किस तरह से हुआ, इस पर एक विस्तार से हम लोग ओवरव्यू ओवरव्यू लेंगे। और एक आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दी गई separate UPSC and space state PCS prelims special classes के नाम से, तो उस आप लोग प्लेलिस्ट सूची को कवर करते रहिएगा, ठीक है। तो पुरातात्विक साक्ष्य, उत्तरी काली पॉलिशदार मेदभान, आहद आहट सिक्के और खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख, इसके पुरातात्विक साक्ष्य हैं। किनके? महाजनपदों के। और आप देखेंगे तो इनमें आपको देखने को मिलेगा कि साहित्यिक साक्ष्य अगर आप लोग देखें तो साहित्यिक स्रोतों में ब्राह्मण साहित्य, उपनिषद, वेदांग, यास्क का निरुक्त शास्त्र, पाणिनि की जो कृत अष्टाध्यायी है, बुद्ध ग्रंथ जो सूत पिटक है, विनय पिटक, जैन जैन ग्रंथ जो कल्प सूत्र है, भगवती सूत्र है, उत्तराध्ययन सूत्र है, ओवाई सूत्र, ये प्रमुख हैं। ये साहित्यिक साहित्य हैं, साक्ष्य हैं आपके महाजनपदों के। और इसके साथ ही विदेशी साहित्य हेरोडोटस की हिस्टोरिका, नियार निया, नियाकर नियारकस की का विवरण, अनसिक्टिसिस आदि द्वारा लिखित ग्रंथ, प्लूटार्क, जस्टिन कार्टियस का विवरण महत्वपूर्ण है। इन सभी से आपको महाजनपदों के बारे में बात मालूम चलता है।
अगर हम देखिए महाजनपदों के उदय की बात करें तो बौद्ध ग्रंथ के अगुंतर निकाय और महावस्तु तथा जैन ग्रंथ भगवती सूत्र से महाजनपदों के बारे में हमें सूचना मिलती है कि हमारे देश में महाजनपद भी हुआ करते थे। उत्तर वैदिक काल में गंगा घाटी की कृषि के विस्तार तथा लोहे के प्रयोग से अधिशेष उत्पादन की स्थिति उत्पन्न हुई और इस काल में सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक परिवर्तन की प्रक्रिया प्रारंभ होती है और राजाओं और पुरोहितों द्वारा पुरोहितों द्वारा कृषकों से कृषि उत्पादों का एक बड़ा भाग प्राप्त किया जाने लगा और नियमित नियमित कर व्यवस्था की स्थापना हुई और इसके लिए अधिकारियों की नियुक्ति की गई और शिल्प उद्योगों का विकास हुआ और कच्चे मालों की खोज आदि से व्यापार वाणिज्य की स्थिति बनने लगी। और आप सोचिए कि कर व्यवस्था आज ही आप लोग कर नहीं दे रहे हैं, उस समय भी आप देखिए कि राजा महाराजा कर लिया करते थे। उपयुक्त परिवर्तन के कारण छोटे छोटे जनपदों ने अब महाजनपदों का रूप ले लिया। कुछ जनों अथवा कबीलों ने महाजनपदों की स्थापना कर ली, जैसे काशी, कौशल, चैदी आदि। कुछ जनों ने आपस में मिलकर महाजनपदों का रूप धारण कर लिया, जैसे पंचाल हो गया। इसके साथ ही युद्ध द्वारा विजित प्रदेशों को मिलाकर राज्य निर्माण किया गया कि युद्ध हुआ, आप देखिए कि किसी क्षेत्र के कोई वहाँ वहाँ का मुखिया हुआ करता था, शासक हुआ करता था, वो हार गया, उस क्षेत्र को भी अपने में मिला लिया। और इस काल के अंतर्गत आप देखेंगे तो साहित्य में सोलह जनपदों का, महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। कितने? सोलह महाजनपदों का। और इसमें आप देखें गणतंत्र और राजतंत्र दोनों की व्यवस्था थी, जिस तरह की दोनों तरह की व्यवस्था थी। और राजतंत्रीय व्यवस्था की बात करें तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व के अधिकांश महाजनपद राजतंत्रीय व्यवस्था द्वारा प्रशासित होते थे, परंतु सभी राजतंत्रों की प्रशासनिक व्यवस्था भी एक जैसी प्रतीत नहीं होती है। इन राज्यों के राजाओं की स्थिति का अंदाजा ऐतरेय ब्राह्मण से लगता है, जहाँ विभिन्न प्रकार के राजतंत्रों का उल्लेख मिलता है। इस ग्रंथ में पांच प्रकार के राज्य, साम्राज्य, भोज, सौराठ, वैराज्य, राज्य का उल्लेख मिलता है। इस तरह से आप समझिए कि आज भी आप देखते हैं दुनिया भर में देश हैं, कई आप राजतंत्र देश हैं जहाँ राजाओं का शासन होता है। कई देशों में आप देखते हैं कि चुन के आते हैं। हमारे देश में आप देखिए गणतंत्र है, यानी कि हम लोग चुनाव करते हैं अपने राजा का, एक तरह से राजा मतलब प्रधानमंत्री साहब मान लीजिए। इन राज्यों की स्थिति एक दूसरे से भिन्न थी। मगध, कलिंग और वंग के शासक सम्राट, सम्राट की क्या होता था, सम्राट कहलाते थे। उनका अभि, अभिषेक साम्राज्य के लिए होता था। ऐसे शासक सदैव अपने राज्य के विस्तार के लिए प्रयत्नशील थे और इसका सबसे उत्तम उदाहरण मगध के सम्राट पेश करते हैं। दक्षिण के सातवतों यादवों का राज्य भोज कहलाता था और उनका शासक भोज के नाम से विख्यात था। ऐसे शासकों का पद वंशानुगत नहीं होता था सम्राट की तरह, बल्कि उनकी नियुक्ति निश्चित अवधि के लिए की जाती थी। पश्चिम दिशा में आप देखेंगे सौराष्ट्र, कच्छ, सौवीर इत्यादि ने स्वराज प्रणाली प्रचलित थी और यहाँ के शासक सौराट कहलाते थे। इस व्यवस्था में राजा की स्थिति सामानों सामानों में ज्येष्ठ की थी और यह व्यवस्था बहुत कुछ कुलीन तंती थी और जिसमें सभी कुलीन बारी बारी से शासन में हिस्सा लेते थे। उत्तरी क्षेत्र में हिमालय बैराज प्रणाली प्रचलित थी। यहाँ के शासक विराट कहलाते थे। इन राज्यों में आप देखेंगे संभवतः कोई निश्चित राजा नहीं होता था, बल्कि प्रजा के चुने हुए प्रतिनिधि ही शासन का भार संभालते थे। और मध्य देश में राज्य व्यवस्था थी जहाँ के शासक राजा कहे जाते थे। इस जगह पर कुरु, पंचाल, काशी, कौशल इत्यादि परंपरागत राजतंत्रात्मक व्यवस्था प्रचलित थी। ऐतरेय ब्राह्मण में वर्णित यह व्यवस्था मगध साम्राज्य के उदय और मौर्य साम्राज्य की स्थापना के पूर्व तक चलती रही। तो अलग अलग क्षेत्र में आप देखिए अलग अलग तरह की व्यवस्थाएं थी। अगर गणतंत्रों के उदय की बात करें तो 600 ईसा पूर्व में गणतंत्रों का उदय वैदिक कार्यों की सामाजिक व्यवस्था और वैदिक आदर्शों के विरुद्ध प्रतिक्रिया के रूप में हुआ और संभवतः राजा के निरंकुश अत्याचारी शासन से तंग आकर जनता ने गणराज्य स्थापित किया, यानी कि राजाओं को हटाकर आप देखिए यहाँ चुनाव। इस काल में लोकमत में से शासन करने की प्रवृत्ति प्रबल हुई। जन ने जन से जनपद की प्रक्रिया के दौरान कबायली जीवन से प्रभावित लोग हिमालय के आगम प्रदेशों में आकर बसे और उन्होंने गणतंत्र स्थापित किया। चुनाव द्वारा एक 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 तरह से आप लोग सीधा सा शब्द समझिए, चुनाव के द्वारा अपने राजा का ये चुनाव करते थे। इसका स्वरूप समकालीन राजतंत्रों से भिन्न था। राजतंत्र में शक्ति एक व्यक्ति में निहित थी, वहीं गणतंत्रों में शक्ति व्यक्तियों के समूह में। वैशाली की लिच्छवी में आप देखेंगे 707 लोगों का एक समूह था। इन गणतंत्रों की सत्ता सत्ता कुलीन समूह के हाथों में थी। प्रत्येक राज्य राजतंत्र की एक नियमित सेना होती थी और लेकिन गणतंत्र में प्रत्येक राजा की अपनी छोटी सेना होती थी। कुलीन समूह के प्रत्येक राजा की अपनी सेना और अलग से कोषागार और प्रशासन तंत्र भी हुआ करता था। बुद्ध के समय आप देखेंगे दस क्या दस गणतंत्र राज्य थे, जिसमें आठ वज्जी संघ के और दो थे मल्ल के अंतर्गत। इस काल का सबसे बड़ा गणतंत्र था वैशाली का लिच्छवी, तो ये भी याद रखिएगा। ये आप देखिए आपके सोलह महाजनपद देख रहे हैं आपको स्क्रीन पर, सोलह महाजनपद। ये महाजनपद हो गया, इनकी वर्तमान स्थिति, राजधानी और महत्वपूर्ण तथ्य इनके बारे में। इनसे डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, इनके बारे में जरूर याद रखिएगा। जैसे काशी, इसकी वर्तमान स्थिति बनारस आप लोग देखते हैं ना, उत्तर प्रदेश, ये क्षेत्र में ये फैला हुआ था और इसकी राजधानी वाराणसी उत्तर प्रदेश थी। प्रारंभ में शक्तिशाली राज्य आगे कौशल में के साम्राज्य में मिला लिया गया था। पार्श्वनाथ के पिता जो अश्वसेन थे यहाँ के राजा हुआ करते थे। कौशल की बात करें तो फैजाबाद उत्तर प्रदेश के आसपास का क्षेत्र, और इसकी राजधानी की बात करें तो उत्तर कौशल में श्रावस्ती अयोध्या थी और दक्षिण कौशल में कुशावती थी। यहाँ के राजा की बात करें तो प्रसेनजीत, मगध शासक अजातशत्रु ने इसे मगध में मिला लिया था आगे चल के। अंग की बात करें तो उत्तरी बिहार में फैला हुआ था, चंपा इसकी राजधानी थी। प्राचीन नाम मालिनी, मालिनी बुद्ध के समय छह प्रमुख महानगरों में शामिल था। योजनाकार वास्तुकार महागोविंद बिंबिसार के मगध में मिला लिया था, बिंबिसार ने मगध में इसे मिला लिया था। फिर आप देखेंगे वज्जी संघ, ये उत्तरी बिहार में आपको देखने को मिलेगा, वैशाली इसकी राजधानी थी।
और वज्जी का शाब्दिक अर्थ होता है पशुपालक समुदाय और आठ राज्यों का संघ जिसमें वज्जी, वैशाली, मिथिला प्रमुख थे इसमें। मल्ल की बात करें तो देवरिया, देवरिया, देवरिया जिला पूर्वी उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। कुशीनारा और पावापुरी इसकी राजधानी हुआ करती थी। कुशीनारा में बुद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ था और पावा में महावीर की मृत्यु हुई थी। अजातशत्रु द्वारा अपने राज्य में मिला लिया गया था ये। फिर आप देखें वत्स ये इलाहाबाद के आसपास का क्षेत्र था, इसकी राजधानी कौशाम्बी थी। हस्तिनापुर के राजा निचच्छू ने निचच्चू ने कौशाम्बी को अपनी राजधानी बनाया। प्रसिद्ध राजा उदयन था यहाँ का। मगध ये दक्षिण बिहार के आसपास का क्षेत्र। गिरिव्रज राजगृह इसकी राजधानी थी। शिशुनाग वंश, हर्यक वंश, बिंबिसार, अजातसुक, अजात शत्रु, कालाशोक सबसे शक्तिशाली महाजनपद था ये मगध। फिर आप देखेंगे पंचाल, पांचाल ये बरेली और बदायूं का क्षेत्र था। उत्तरी पंचाल की राजधानी अहिच्छत्र थी और दक्षिणी पंचाल की राजधानी कंपल्ली थी, कंपिल्य। और कान्यकुब्ज कन्नौज नगर प्रसिद्ध था इसमें। अगला महाजनपद था मत्स्य, ये जयपुर, अलवर राजस्थान का क्षेत्र था। विराटनगर इसकी राजधानी थी। मगध ने अपने साम्राज्य में मिला लिया था आगे चल के इसे। चैदी बुंदेलखंड का पूर्वी भाग था उत्तर प्रदेश में। सुक्तमती, सुक्तिमती इसकी राजधानी थी। सोथीमत, सोथीवती भगवान कृष्ण का प्रसिद्ध शत्रु शिशुनाग शिशुपाल इसी वंश का था। अस्मक ये आंध्र प्रदेश में गोदावरी तट पर था। पोतन या पोतना इसकी राजधानी थी। दक्षिण भारत में एकमात्र महाजनपद स्थल था। अवंती द्वारा इसका विलय कर लिया गया था। सूरसेन ये मथुरा उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में मथुरा इसकी राजधानी थी। पुराणों महाभारत में मथुरा शासक को यदुवंशी ये कहा गया। गंधार ये आधुनिक पेशावर के आसपास का क्षेत्र था। तक्षशिला इसकी राजधानी थी। तक्षशिला इसकी राजधानी। प्रमुख नगर पुष्प पुष्क पुष्कलावती और विद्या का केंद्र। और रावलपिंडी प्रसिद्ध शासक पुष्कर सारिन था। और कंबोज की बात करें तो आप देखेंगे काबुल कश्मीर इसके क्षेत्र आता था इसमें। राजपुर हाटक इसकी राजधानी थी। महत्वपूर्ण शासन था चंद्रवर्धन और सुदसिन। कुरु की बात करें महाजनपद की तो दिल्ली, मेरठ, थानेश्वर का क्षेत्र आता था। इंद्रप्रस्थ आप देखेंगे इसकी राजधानी थी। इसका संबंध युधिष्ठिर महाभारत परिवार से होता है। अवंती ये आप देखेंगे पश्चिमी और मध्य मालवा का क्षेत्र था इसमें। उत्तरी अवंती का राजधानी थी उज्जैन और दक्षिणी अवंती की महिष्मती थी। प्रसिद्ध राजा चंड प्रद्योत महावीर का समकालीन मगध शासक शिशुनाग द्वारा मगध में विलय कर लिया गया था इसे। तो इन सभी महाजनपदों के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखनी चाहिए, मुझे लगता है। क्या करनी चाहिए? रखनी चाहिए। और ये आप देखिए कि आपका क्या रहा, एक तरह से महाजनपद हो गए।
क्या हो गए? महाजनपद हो गए। इनमें आप लोगों को बता देता हूँ कुछ। देखिए यहाँ आप लोगों के सामने एक map दिखाई दे रहा है। ऊपर से शुरू करते हैं कंबोज, ये पेशावर, गंधार, ये आप देखेंगे तक्षशिला हो गया, ये वितस्ता नदी हो गई, परुष्णी हो गई, सतुदी हो गई, ये कुरु हो गया आपका कुरुक्षेत्र, ये इंद्रप्रस्थ, गंगा नदी हो गई, ये आप देखेंगे पंचाल हो गया, ठीक है। और फिर आप देखेंगे मथुरा, ये आप देखेंगे सूरसेन, ठीक है, यमुना हो गई, मल्ल, कौशल, ये श्रावस्ती, कपिलवस्तु, अयोध्या, काशी वैशाली, काशी वैशाली, ठीक, विदेह, शाक्य, चंपा, अंग, ये ताम्र, ताम्रलिपित लिप्ति, पाटलिपुत्र, मगध, ठीक है, वल, वत, वत्स, कौशाम्बी, प्रयाग आपने देख ही लिया है। फिर आप लोग चैदी, मत्स्य, अवंती, उज्जैनी, ठीक है, ये आप देखेंगे भरोक, भरोकच, प्रतिष्ठान, ठीक है, और ये नदी हो गई आपकी गोदावरी, और ये आप देखेंगे कृष्णा नदी है, कावेरी नदी है। तो ये सभी आपके रहे हैं। ताम्रपर्णी, सिलोन, ये श्रीलंका को आप देख रहे हैं यहाँ। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आपको याद रखना चाहिए। ये प्रमुख गणतंत्र थे आपके, जैसे कपिल वस्तु के साथ नेपाल की तराई में, सुमसुमार पर्वत के भग ये मिर्जापुर के चुनार क्षेत्र में, अलकप के बुल्ली ये आप देखेंगे बिहार प्रांत के सह साहेबाद आरा मुजफ्फरपुर में, केशपुत्र के कलाम ये आप देखेंगे कौशल के पश्चिम में सुल्तानपुर बलिया, रामग्राम के कोल कोलिय ये गोरखपुर जिले में रामगढ़ ताल, कुशीनारा के मल्ल ये आप देखेंगे आधुनिक कुशीनगर, पावा के मल्ल आप देखेंगे कुशीनगर और स्थित पडरौना। फिर आप देखेंगे कि पिपली वन के मौर्य गोरखपुर, वैशाली के लिच्छवी ये बुद्ध काल का सबसे बड़ा गणराज्य था। मिथिला के विदेह ये बिहार के भागलपुर और दरभंगा जिले में था, ठीक है, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा। गणराज्यों की प्रशासनिक व्यवस्था अगर हम लोग बात करें तो गणराज्यों की प्रशासनिक व्यवस्था राजतंत्रों से अलग थी। दोनों में मुख्य विभेद यह था कि राजतंत्रों में शासन का प्रधान वंशानुगत राजा होता था, जो सिद्धांतता स्वेच्छाकारी ढंग से शासन करता था, अपनी मन मर्जी काम करता था और संवैधानिक रूप से राजा पर किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं हुआ करता था। इसके ठीक विपरीत अगर आप लोग गणतंत्रीय व्यवस्था में देखें तो निर्वाचित राजा कुलीनों के सहयोग से और उनके नियंत्रण में काम करता था। दोनों व्यवस्थाओं में कुछ अन्य अंतर भी दिखाई दिखाई दिखाए जा सकते हैं। अब आप सोच लीजिए सीधी सी बात कि आप सोचिए कि जिस देश में अभी भी राजा हैं वहाँ का राजा किसी भी तरह का कुछ भी करे कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। लेकिन हमारे देश में आप देखिए कि एक चुनाव की प्रक्रिया के द्वारा प्रधानमंत्री का चुनाव होता है और आप देखिए प्रधानमंत्री अगर कुछ आप देखिए निरंकुशता दिखवाते हैं या आप देखिए कि एक तरह से आप सोचिए कि तानाशाही दिखाते हैं, तो आप देखते हैं कि जनता अगली बार उन्हें हरा देगी और उससे पहले ही उनके सांसद जो होंगे वो अपना जो सहयोग होगा उसे खींच लेंगे और उनकी सरकार गिर जाएगी। ठीक है, राजतंत्र में राजस्व प्राप्त करने का अधिकार सिर्फ राजा को ही था, सेना भी वही रखा करता रख सकता था और इस पर राजा का एकाधिकार था। परंतु गणतंत्र में ऐसी बात नहीं थी। गढ़ के प्रमुख व्यक्ति भी राजा की उपाधि धारण करते थे, राजस्व वसूल करते थे, अपना खजाना अपनी सेना रखते थे। लिच्छवियों के बीच अब यह परंपरा थी कि जहां सात हजार सात सौ सात राजा, उपराजा, सेनापति, कोषाध्यक्ष होते थे। इस प्रकार से प्राचीन भारतीय गणतंत्र वास्तविक अर्थ में कुलीन तंत्र थे और जहां प्रजा सीधे प्रशासन में भाग नहीं लेती थी, और बल्कि आप देखें कि कुलीनों का ही प्रशासनिक व्यवस्था पर प्रभाव था। और राजतंत्र में राजा के प्रमुख सलाहकार की हैसियत से पुरोहित और अन्य ब्राह्मण विशेष महत्व रखते थे। इनके अनेक सुविधाएं, विशेष अधिकार भी प्राप्त होते थे। जो आप देखिए पुरोहित, आप हमारे देश में भी राजा महाराजा हुए हैं और उस समय आप देखिए कि एक तरह से उनके सहयोग के लिए उनके पुरोहित और ब्राह्मण लोग उनके सहयोगी हुआ करते थे, उन्हें विशेष सुविधाएं दी जाती थी, विशेष अधिकार हुआ करते थे। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि आप लोगों ने मूवियाँ, कहानी पढ़ी है राजा महाराजाओं की। परंतु गणतंत्रों में ब्राह्मणों की भूमिका गौण थी, इनकी बिल्कुल आप देखिए ना के बराबर थी इनकी भूमिका। इन विभेदों के बावजूद दोनों की व्यवस्थाओं में प्रजा के हित का ध्यान रखना राज्य का कर्तव्य माना जाता था। गणराज्य की वास्तविक शक्ति उनकी केंद्रीय सभा या व्यवस्थापिका में ही निहित थी। इसकी सदस्य संख्या निश्चित नहीं थी। जहां लिच्छवियों में आप देखेंगे सात हजार सात सौ सात सदस्य थे, वहीं योद्धियों में पाँच हजार, वहीं आप शाक्यों में आप देखेंगे पाँच सौ थे। ये सदस्य कुलीन वर्ग या शासक वर्ग से ही आते थे। सामान्य जनों को इसमें स्थान नहीं दिया गया था। सारे सदस्य संथागार सभा भवन में बैठकर वाद विवाद द्वारा महत्वपूर्ण विषयों का निर्णय करते थे। कार्यपालिका केंद्रीय सभा के निर्णय को क्रियान्वित करने के लिए बाध्य थी। अधिकांश निर्णय बहुमत या सर्वसम्मति से किए जाते थे। सभा की कार्यवाही को संचालित करने के लिए गढ़पूरक नामक पदाधिकारी होता था। हमारे अभी भी आप देखिए गढ़पूर्ति सुने हैं आप लोग और बहुमत सुने हो आप लोग। और आप सोचिए जहां राजा की चलती है वहां राजा कोई भी विरोध में रहे या पक्ष में रहे, क्या मतलब है राजा को? वो पास उसने बोला कि ये नियम लागू होना है तो होना है। मतों की गणना करने वाला अधिकारी सलाका ग्राहक के नाम से जाना जाता था। यद्यपि गणराज्यों की न्यायिक व्यवस्था की प्रशंसा की गई और तथापि शासन के अन्य विभागों तथा राजस्व, सैन्य संगठन, पुलिस, नगर व्यवस्था और ग्राम प्रशासन इत्यादि के विषय में स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती है। संभवतः स्थानीय प्रशासन में स्थानीय तत्व की सहायता ली जाती थी। कोलियों कोलियों के पास शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस की टुकड़ी थी। तो ये भी चलिए आपका क्या हो गया, आपका महाजनपद निपट गए। क्या हो गया, महाजनपदों का उदय हो गया। महाजनपदों के बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों ने देख ली है। और सबसे महत्वपूर्ण मगध आपका महाजनपद रहा है, तो इस पर एक सेपरेट क्लास लेनी चाहिए मुझे लगता है, क्योंकि आप देखिए इससे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हर साल एक नए क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो आप लोग अभी एंजॉय करिए, अगले टॉपिक में हम लोग मगध का उदय देखेंगे और मगध के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। ठीक है, आपके कुछ सवाल हों तो आप लोग बताइएगा, उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे।